आज मैं बनाने जारी हो एक बहुत ही पॉप्यूलर गुजराथी रेसिपी जिसका नाम है खांडवी यह बिलकुल ओईल फ्री है और इसे आप रिक्फस्ट या शाम के नाश्टे में सर्फ कर सकते हैं खांडवी को हम गैस पर भी बना सकते हैं लेकिन माइक्रोवेब में बनाना इसे बहुत ही असान है और यह बहुत कम समय में बन जाती है तो चलिए इसे हम माइक्रोवेब में कैसे बना यह देखते हैं और मेरे वीजो के नीचे लाइक का बटन है इसे आप जरूर क्लिक कीजे और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए खांडवी बनाने के लिए हमने लिया है एक कप बेशन, एक कप दही, एक कप पानी, आधा इंच कसा हुआ अधरक, दो पीस कटीवी हरी मिर्चा, नमक स्वादनुसार और आधा चमच हल्दी पाउडर और तड़का लगाने के लिए हमने लिया है दो चमच तेल, आट से दस पीस करी पत्ता, एक चमच राई और दो पीस खडी लाल मिर्च और गानिश करने के लिए हमने लिया है बारी कटीवी धन्या की पत्ती और कसा हुआ फ्रेश नारियर तो चलिए फ्रेंड सब हम माइक्रोवेव में खानवी बनाना स्टार्ट करते हैं खानवी बनाने के लिए हमें सबसे पहले बेसन का गोल बनाना है तो इसके लिए हमने लिया है गहरा बटन और इसमें हम ढालेंगे बेसन हमने यहाँ पर एक कप बेसन का इस्तेमाल किया है और सेम मेजरमेंट से ही हम यहाँ पर एक कप दही का भी इस्तेमाल करेंगे और सेम मेजरमेंट से ही हम एक कप पानी का भी इस्तेमाल करेंगे इसका मतलब है कि हमारा बेसन दही और पानी का जो रेशियो है वो बिल्कुल इक्वल होना चाहिए आपने जिस मेजेमेंट से बेसन लिया है उसी मेजेमेंट से आप दही और पानी भी लेंगे अब इसमें हम डालते हैं कसाववा अद्रक और कुछ कटीवी हरी मिर्श भी डाल दीजे स्वादनुसा नमक भी डाल देंगे और लास्ट में इसमें हम डालते हैं आधा चमच हल्दी पाउडर अब सभी को हम अच्छी तरीके से विस्की सायता से मिक्स कर लेते हैं आपछाएं तो इसे मिक्स करने के लिए हैंड्वीतर या मिक्सर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं ये देखें हमारा घौर बिल्कुल त्यार हो गया है अब इससे हम छान लेते हैं जिससे की ये बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा इसके लिए हमने चनली लिया है और इसमें हम डालते हैं बेशन का गोल और इसे हम अच्छी तरीके से छान लेंगे ये देखिए छानने के बाद जो गोटा अद्रक और मिर्च है इसे हम अलग कर लेंगे तो इस तरीके से हमारा बेशन का बिल्कुल स्मूद गोल तयार हो गया है हांड भी हम माइक्रोवेव में बनाने जा रहे हैं तो इस गोल को हम माइक्रोवेव से बाउल में डाल देते हैं अब चलिए इसे हम दो मिनिट के लिए माइक्रोवेव में रखते हैं हमने बेशन की घोल को हाई टेमप्रेचर पर दो मिनिट के लिए रखा है दो मिनिट हो गया है अब हम घोल को बाहर निकालते हैं आप देखने की साइट की बेशन हमारी थोड़े ठीक हो गए है है तो इसमें घबनिकी जुरत नहीं है इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे जिसे कि इसमें बिल्कुल लंभ सना रहे चम लसे चलाते विए हम इसे एक बड़ इसी तरीके से मिक्स कर लें मिक्स करने के लिए आप चाहें तो विस्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं यह देखें घोल हमारा पूरी तरीके से मिक्स हो गया है अब घोल को हम फिर से माइक्रोवेव में हाई टेंपरेचर पर रखेंगे और इस समय इसे हम सिर्फ डेड़ मिनिट के लिए ही माइक्रोवेव करेंगे डेड़ मिनिट हो गया है अब हम घोल को बाहर निकालते हैं और इसे हम फिर से विस्क की सायता से अच्छी तरीके से चिकना होनी तक चला लेंगे हांडवी को हम एक साथ माइक्रोवेव में 3-4 मिनिट तक के लिए नहीं रखेंगे माक्सिमम हम डेर से 2 मिनिट तक के लिए ही माइक्रोवेव करेंगे उसके बाद हम निकाल लेंगे नहीं तो गोल में लंस पर सकते हैं बिच बिच में निकालते हुए इसे हम चलाते रहेंगे जिसते की गोल में लंस न पड़े ये आप देख रेंगे गोल हमारा काफी ठीक हो गया है लेकिन इसे हम फिर से आधी मिनिट के लिए और रख देते हैं तो ये पूरी तरीके से तयार हो जाएगा आदे मिनिट बाद हम फिर से घोल को बाहर निकालते हैं इसे हम एक बर अची तरीके से चला लेते हैं जिसे कि इसमें बिल्कुल नमस ना रहे इस तरीके से खाणवी बनाने के लिए घोल हमारा चार मिनिट में माइक्रोवेव में बिल्कुल तयार हो जाता है और अब चलिए इसे हम फैलाते हैं तो फैलाने से पहले हमें जिस भी बरतन पर फैलाना है उसे हम बिल्कुल तयार रखेंगे क्योंकि गोल है वो जैसे थंडा होता जाएगा काफी हाड़ हो जाएगा इस समय हमें बहुत जल्दी हाठ चलाना होगा तो घोल को फैलाने के लिए हमने लिया है बड़ी थाली और इसे हमें ओयल से ग्रीज करने की जुरत नहीं है थाली को हम उल्टा रखेंगे और इसके एक साइड में लगवग दो से तीन चमच घोल हम इस तरीके से फैला देंगे अब घोल को हमें थाली के उपर बिल्कुल पत्ला पत्ला फैलाना है तो हमने लिया है ये इस क्रैपर और घोल को हम इस तरीके से बिल्कुल पत्ला थाली पर फैला देंगे स्क्रापर आपको मार्केट में असानी से मिल जाएगा यदि आप इसे ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो नीचे देगए लिंक पर क्लिक कीजिए गोल को पतला फैलाने के लिए यदि आपके पास स्क्रापर नहीं है आप कोई भी फ्लाट चमच या फ्लाट बेस बटन का इस्तेमाल कर सकते हैं तो यह देखिए हमने खांडवी एक होल को बिल्कुल पतला फैला दिया है अब इससे हम दो मिनिट के लिए ऐसे ही छोड़ देत है कि हमें इस समय बहुत जल्दी हाथ चलाना होगा नहीं तो घोल अगा ठंडा हो गया तो रोल्स हमारे बिल्कुल नहीं बनेंगे गोल को फैलाने के लिए आप किचेन के काउंटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई भी बोर्ड और बेकिंग ट्रे का भी आप इस्तेमाल की ओपर फैला देंगे तो हमने ठोक गया है हमारी खान भी बिल्कुल सेट हो गई है तो चलिए अब इसे हम काट लेते हैं हम इसे डेड़ से दो इंच चौड़ी स्ट्राइप्स में काटेंगे चड़ाई में काटने के बाद अब इसे हम रोल करते हैं हम इसे किनारों को हलका सा खोलने के लिए हम चाको की हेल्प ले लेते हैं और इसे हम विल्कुल अच्छी तरीके से रोल कर लेंगे और यदि स्ट्राइप्स काफी लंबे हैं लंबाई को कम करने के लिए आप इसे बीच से इस तरीके से कट भी कर सकते हैं और एक स्ट्राइप से आप दो खानवी के रोल्स बना सकते हैं तो इस तरीके से हमने सारे खानवी डोल्स बना लिये हैं और इसे हमने प्लेट में बिल्कुल अच्छी तरीके से अरेंज कर लिया है अब चलिए इसके उपर हम तड़का लगाते हैं तो तड़का लगाने के लिए हमने लिया है छोटा पैन और इसमें हम डालते हैं दो चमश तेल हम तेल को बिल्कुल लो फ्लेम पर रखकर गरम करेंगे और जैसे ही तेल हमारा थोड़ा गरम हो जाएगा हम इसमें डालेंगे राई और राई जब तक बुरी तरीके से फूटना जाए हम वेट करेंगे जैसे ही राई हमारी फूटने लगेगी वैसे हम डालेंगे इसमें करी पत्ता और इसमें हम ढ़ादेंगे खडी लाल नुट और गयास का फ्लेम हम बन कर देंगे तो इस तरीके से मा तरका तयार हो गया है अब चलिए इसे हम खानवी रोल्स के उपर डालते हैं हमारा खाणवी बिल्कुल दयार है इसे आप रूम टेबरेचर पर रखकर किसी भी हरी चटनी के संग सर्व कर सकते हैं अगर आपको यह रेषिपी पसंद आई है तो मेरे वीजो की नीचे सब्सक्राइब का बटन है इसे आप जरू कीजिए और मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और भी रेषिपी देखने के लिए आप हाट उजड़े और साटरेडे मेरे चानल पर विजग कर सकते हैं